हेलो फ्रेंड्स, आज के मेरे वीडियो सेशन का टॉपिक है Rigor Mortis. Rigor Mortis का मतलब होता है मौत की अकड़न। प्रोसिक्यूशन हमेशा ये प्रूव करना चाहता है कि ये मर्डर एक्यूज पर्सन ने किया और जिस समय पर ये मर्डर हुआ उस समय पर एक्यूज डिसीज के पास था और उसी ने इसको मारा है। डिफेंस हमेशा से ही ये डिफेंस लेना चाहता है, एक्यूज हमेशा से ही ये डिफेंस लेना चाहता है कि ये मर्डर उसने नहीं किया और उसका इस मर्डर के साथ कोई लेना देना नहीं है और ये डिजीज के पास मौत के समय पर वो वहां पर नहीं था और ना ही उसने उसको मारा है। कोर्ट हमेशा ये जानना चाहती है कि इन दोनों में से सही वर्जन किसका है। इस कॉन्टेक्स्ट में एक मेडिकल एविडेंस के लिए हम डॉक्टर को, जिसने कि पोस्टमार्टम कंडक्ट किया होता है, उसको हम कोर्ट में पेश करते हैं और वो आकर अपनी टेस्टिमनी देता है और वो age of death के बारे में कोर्ट में आके बताता है कि उसके हिसाब से कि इस डिजीज की जो कि मृतक है उसकी डेथ कब हुई होगी, और बाकी सारे फैक्ट्स को हम कपल विद करके ये देखते हैं कि क्या इस एक्यूज पर्सन ने उस पर्सन का डेथ कॉज किया होगा जिस समय पर प्रोसिक्यूशन ने टाइम ऑफ मर्डर बताया है और जिस समय पर पोस्टमार्टम हुआ है, क्या दोनों का टाइम आपस में कोरिलेट करता है और क्या हम ये कंक्लूड कर सकते हैं इसके बेसिस पर कि ये मर्डर इसी एक्यूज पर्सन ने किया है। तो इसी तरह के कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक को आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं। लेकिन इससे पहले मैं आपसे एक चीज जानना चाहूंगा कि अगर आप एक lawyer हैं या आप judicial examination के लिए एस्पिरेंट हैं या आप मर्डर केसेस में डील करते हैं, तो क्या आपको Rigor Mortis के बारे में कंप्लीट जानकारी है? क्या आप जानते हैं कि Rigor Mortis क्या होती है? ये कब किसी की मरने के बाद इंसान के शरीर पर आती है? ये कब तक रहती है? ये किस तरह से ऑनसेट होती है? किस तरह से ये आउटसेट होती है? बॉडी में क्या क्या केमिकल रिएक्शंस होते हैं जिसकी वजह से ये Rigor Mortis इंसान के शरीर में आती है, और age of death को कैलकुलेट कैसे किया जाता है? तो इन सभी सवालों के जवाब आज हम इस वीडियो सेशन में देखेंगे और सीखेंगे कि जो कुछ भी डॉक्टर कोर्ट में आकर बोल रहा है क्या वो सही है या वो अपने साइंस में ठीक है, वो मास्टर है, लेकिन क्या हमारे पास ऐसे टेक्निक्स हैं जिससे हम सच्चाई जान सकते हैं कि कहीं ये डॉक्टर कोई मैनिपुलेशन तो नहीं कर रहा, कहीं कोर्ट इस टेस्टिमनी से जो कि मेडिकल टर्म्स में कोर्ट में डिपोज की जा रही है, कहीं कोर्ट इससे मिसलेड तो नहीं हो रही है।
कहीं कोई मिसकैरेज ऑफ जस्टिस तो नहीं हो रहा है। तो ये सभी टेक्निक्स जो आज हम सीखने वाले हैं, ये आपको फ्यूचर में, आपके केसेस में, आपके स्टडी में आपको बहुत कुछ हेल्प करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे आज के इस टॉपिक के साथ, Rigor Mortis. Rigor Mortis एक लेटिन वर्ड है और ये टू डिफरेंट वर्ड्स को मिलाकर बना है, राइगर एंड मॉर्टिस। राइगर का मतलब है स्टिफनेस एंड मॉर्टिस का मतलब है ऑफ डेथ। अगर मैं दोनों वर्ड्स को मिला दूं तो इसका मतलब निकलेगा पोस्टमार्टम रिजिडिटी। इसको हिंदी में हम मौत की अकड़न भी कह सकते हैं। तो बेसिकली किसी पर्सन की डेथ के बाद जब उसकी बॉडी अकड़ जाती है, स्टिफ हो जाती है, उसको हम Rigor Mortis बोलते हैं। अब ये Rigor Mortis किसी भी पर्सन की बॉडी में होती क्यों है, सवाल हमारे सामने ये है। तो जब पर्सन किसी की डेथ होती है तो उसके बॉडी में सर्टेन केमिकल चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से उस पर्सन की जो बॉडी होती है वो स्टिफ हो जाती है, उसकी जो मसल्स हैं वो स्टिफ हो जाती हैं। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि किसी पर्सन की डेथ के बाद उसकी बॉडी में क्या केमिकल चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से उसकी पूरी बॉडी उसकी डेथ के बाद अकड़ जाती है। मैंने यहाँ पर एक छोटा सा टैबुलेशन दी है आपको समझाने के लिए, उसके हेल्प से मैं इजीली आपको इस बात को समझा पाऊंगा कि बेसिकली उसकी बॉडी में क्या-क्या केमिकल चेंजेस होते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि बेसिकली इस स्टेप्स में हो क्या रहा है। जब किसी पर्सन की डेथ होती है तो उस ऑर्गेनिज्म में उसका जो एरोबिक रेस्पिरेशन है वो खत्म हो जाता है, यानी कि उसके बॉडी में ऑक्सीजन खत्म हो जाती है। तो एक पर्टिकुलर केमिकल होता है जिसका नाम होता है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। इस केमिकल की जो लेवल होती है उस बॉडी में वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से कैल्शियम आयंस मसल्स में फ्लो करने लगते हैं और इन दोनों की रीजंस की वजह से जो ह्यूमन बीइंग की जो मसल्स होती हैं उनमें दो डिफरेंट टाइप के फिलामेंट्स होते हैं जिनको हम एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट्स बोलते हैं। इन दोनों में बाइंडिंग हो जाती है, इसमें कुछ क्रॉस ब्रिजेस बन जाते हैं जिसकी वजह से उस डेड बॉडी में जो मसल्स होती हैं वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाती हैं और वो मसल्स स्टिफ हो जाती हैं और इसी स्टिफनेस को हम मौत की अकड़न या Rigor Mortis बोलते हैं। सामने दिए हुए डायग्राम को देखेंगे तो यहां पर जो रेड कलर का फाइबर आपको नजर आ रहा है यह है मायोसिन फिलामेंट और राइट साइड के एक्सट्रीम राइट साइड में अगर आप देखेंगे तो छोटी छोटी बॉल्स बनी हुई हैं राउंड सर्कल्स की, इनको बोलते हैं एक्टिन फिलामेंट। अब एक्टिन फिलामेंट और मायोसिन फिलामेंट एटीपी की डेफिशिएंसी की वजह से इन दोनों के बीच में एक क्रॉस ब्रिज बन जाता है जिसकी वजह से बॉडी अकड़ जाती है और स्टिफ हो जाती है। इसी स्टेज को हम Rigor Mortis बोलते हैं। अब जब ये मौत की अकड़न या मसल्स में जो स्टिफनेस Rigor Mortis की वजह से आता है, ये कैसे स्टार्ट होता है? क्या ये पूरी बॉडी को इफेक्ट करता है या ये किसी पर्टिकुलर एरिया में रहता है? तो यूजुअली जब बॉडी अकड़नी स्टार्ट होती है, ये स्टिफनेस डेड बॉडी की पूरी बॉडी में स्प्रेड हो जाती है और पूरा बॉडी धीरे धीरे स्टिफ हो जाता है। लेकिन सवाल ये है कि ये ये स्टार्ट कब होता है और ये कहाँ कहाँ और कौन कौन से पोर्शन को इफेक्ट करता है। तो यूजुअली एक बेसिक सा रूल है इसमें कि किसी पर्सन की डेथ के बाद ये दो से छह घंटों में ये स्टार्ट हो जाता है Rigor Mortis. और ये यूजुअली स्टार्ट होता है आई बॉल से, आईलिड से, फिर वो बैक ऑफ द नेक में आ जाता है डेड बॉडी की, फिर उसके जो लोअर जो होते हैं, जो नीचे का जबड़ा होता है, वहां पर Rigor Mortis आ जाती है। और धीरे धीरे जो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं और जो बाकी बाकी जो बॉडी पार्ट्स होते हैं उन सब में भी Rigor Mortis स्प्रेड करने लगता है। अब आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि सर ये बात समझ में नहीं आती कि जो Rigor Mortis है ये पूरी बॉडी में एक बार में क्यों नहीं फैल जाता? क्यों ये पहले आंखों में आता है, फिर वो नेक में आता है, फिर वो जॉ में आता है, ऐसा क्यों होता है? इसका रीजन ये है कि हमारी बॉडी में जो ग्लाइकोजन का लेवल होता है वो डिफरेंट डिफरेंट मसल फाइबर्स में डिफरेंट होता है। इस ग्लाइकोजन लेवल की वेरिएशन की वजह से जो लैक्टिक एसिड का जो लेवल होता है वो भी हमारी मसल्स में डिफरेंट डिफरेंट रहता है। इस लैक्टिक एसिड की डिफरेंस की वजह से जो लेवल का जो अलग अलग डिफरेंसेस रहता है, यही रीजन है कि एक पर्टिकुलर पोर्शन में Rigor Mortis पहले आता है और कुछ पर्टिकुलर पोर्शंस में Rigor Mortis बाद में आता है। अभी मैंने आपको बताया कि Rigor Mortis आईलिड से स्टार्ट होता है, बैक ऑफ द नेक में आता है, जॉ में आता है और धीरे धीरे वो पूरे हमारे बॉडी में including the internal organs spread कर जाता है, जिसमें हमारा हार्ट है, हमारे लंग्स हैं, हमारा लिवर है, हमारी किडनी है, हमारा टमी का एरिया है, फिर हमारे जो दोनों लिम्स हैं, हाथ है, पैर हैं, इन सब में भी वो फैल जाता है। अब एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हमारे माइंड में अराइज होता है कि क्या ये Rigor Mortis कुछ कंडीशंस पर भी डिपेंडेंट होता है या ये यूनिवर्सली इसी पैटर्न पर चलता है? Rigor Mortis किसी पर्सन की एज, उसका जेंडर यानी कि उसका सेक्स यानी कि वो मेल है या फीमेल है, फिजिकल कंडीशंस बॉडी की क्या थी, उसका मस्कुलर बिल्ड कैसा था, टेम्परेचर कैसा था, क्या एनवायरनमेंट ह्यूमिड था, क्या गर्मी ज़्यादा थी या ठंड ज़्यादा थी, और ये काफ़ी सारे एनवायरनमेंट्स को मिलाकर हम ये तय कर पाते हैं कि Rigor Mortis कब स्टार्ट होगा, कब तक कंटिन्यू करेगा और कब वो बॉडी में से डिसअपियर हो जाएगा। एक क्वेश्चन ये भी हमारे सामने अराइज होता है कि जहां तक छोटे बच्चे हैं, क्या उनमें भी Rigor Mortis आता है या उनमें भी मौत की अकड़न होती है?
यूजुअली रिसर्चेज में यह पाया गया है कि छोटे बच्चों में जो उनकी डेड बॉडी होती है उनकी मसल स्मॉलर होने की वजह से हो सकता है उनमें Rigor Mortis ना भी हो। तो अगर आप लोग ये सोचते हैं कि इस बच्चे में तो Rigor Mortis आया ही नहीं, तो कहीं ऐसा तो नहीं है इसकी डेथ हुए हुए 36 आवर्स से ज़्यादा हो चुके हैं। तो कई बार हम इस कॉन्टेक्स्ट में एक गलत एनालिसिस लगा लेते हैं और उसकी जो age of death है उसको गलत कैलकुलेट कर लेते हैं। तो बेसिकली जो Rigor Mortis है इसका फायदा क्या है, हम इसे क्यों यूज करते हैं? Rigor Mortis का इस्तेमाल हम age of death को कैलकुलेट के लिए करते हैं। हमें इससे यह हेल्प मिलती है, हमें यह पता चलता है कि इस पर्सन की डेथ कब हुई होगी। क्या Rigor Mortis को हम तोड़ भी सकते हैं? क्या Rigor Mortis को खत्म किया जा सकता है मैकेनिकली कोई फोर्स का इस्तेमाल करके? तो Rigor Mortis को मैकेनिकल फोर्स के द्वारा खत्म भी किया जा सकता है। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि सोल्जर्स वॉर में लड़ रहे थे, उनके हाथ में गन थी और जब वो मर गए लड़ते लड़ते तब भी उनके हाथ में वो मशीन गन, वो AK-47, वो गन उनके हाथ में थी। तो हम लोग ये सोचते हैं कि ये जवान अब भी पहरा दे रहा है, अब भी वो हमारी कंट्री को प्रोटेक्ट कर रहा है। नो डाउट उसने एक सर्वोच्च बलिदान हमारे देश के लिए दिया है। वो डेड बॉडी भी उस समय पर शायद एक तरह से आप समझिए, अगर हम अपने मन को समझाएं तो वो हमारे देश को प्रोटेक्ट कर रही है। लेकिन हम भावनाओं से अगर हटके बात करें और हम केमिकल स्टेजेस पर देखें तो वो स्टेज वो होती है जब उसकी बॉडी में Rigor Mortis आ चुकी होती है। तो कई बार ये देखा गया है कि उसके हाथ से जब उनके जो साथी लोग आते हैं वो गन ले लेते हैं तो वो Rigor Mortis खत्म हो जाता है, क्योंकि मैकेनिकल फोर्स का इस्तेमाल करने से वो Rigor Mortis खत्म हो जाती है। तो से फॉर एग्जाम्पल किसी पर्सन का हाथ अकड़ गया है, उसकी टांगें अकड़ी हुई हैं और उस पर अगर हम मैकेनिकल फोर्स का इस्तेमाल करें तो वो लिम्ब फ्लेसिड हो जाती है, उसमें से Rigor Mortis खत्म हो जाता है। जब हम मैकेनिकल फोर्स का इस्तेमाल करके इस Rigor Mortis को खत्म कर देते हैं, इसको बोलते हैं ब्रेकिंग ऑफ Rigor Mortis. जैसे मैंने आपको बताया कि Rigor Mortis मैकेनिकल फोर्स किस तरह से खत्म हो सकता है, तो ये भी तो हो सकता है कि जहां पे डेड बॉडी मिली उस समय पर Rigor Mortis था और जब पुलिस वालों ने या कुछ लोगों ने उसको उठाया और ले जाकर मॉर्चुरी पर लेकर गए तो हो सकता है उस समय पर मैकेनिकल फोर्स लगी हो और वो Rigor Mortis खत्म हो गया हो। और जिस समय पर हम पोस्टमार्टम या डॉक्टर जो है पोस्टमार्टम कंडक्ट कर रहा था तो उस समय पर उसने देखा कि इसकी बॉडी में तो Rigor Mortis है ही नहीं, लेकिन एक्चुअली उसकी जो जो टाइम पीरियड था वो Rigor Mortis का था।
तो Rigor Mortis ये नो डाउट के age of death को कैलकुलेट करने के लिए हेल्प करती है, लेकिन ये बहुत सारे एक्सटर्नल फैक्टर से भी सराउंडेड होती है और अफेक्ट होती है। तो कई बार ये भी होता है कि डॉक्टर ने जब पोस्टमार्टम कंडक्ट किया तो उस समय पर उसकी बॉडी में Rigor Mortis नहीं थी, लेकिन इनफैक्ट वो Rigor Mortis प्रेजेंट था, लेकिन मैकेनिकल फोर्स की वजह से वो खत्म हो गया। तो हमें क्या करना चाहिए? तो आपको यह भी देखना चाहिए कि जिस समय पर उस पर्सन की फोटो नाच बनाई गई थी, जिस समय पर उसका स्केच बनाया गया, जिस समय पर वो डेड बॉडी मिली, उस समय पर उस बॉडी का जब इंक्वेस्ट भरा गया, उस समय पर उसकी बॉडी की क्या सिचुएशन थी? क्या उस समय पर Rigor Mortis था? अगर था तो वो बॉडी के कौन कौन से हिस्से में था? क्योंकि इस बात की संभावना भी बनी रह सकती है कि ट्रांजिट में उसका Rigor Mortis खत्म हो गया हो और हम एक गलत एनालिसिस कर बैठे कि नहीं, इस पर्सन की डेथ तो काफी देर पहले हो चुकी है। आप ये सोच रहे होंगे कि सर अभी आपने कहा कि हम Rigor Mortis का इस्तेमाल age of death के लिए करते हैं, लेकिन हमारे पास क्या कोई ऐसा प्रिंसिपल है जिससे हमें पता चले कि इसकी डेथ कितनी देर पहले हो चुकी है? क्या हमारे पास ऐसा कोई रूल है जिससे हम ये चेक कर सकें कि इस पर्सन की डेथ कितने घंटे पहले हो चुकी है? इसके लिए हमारे पास एक रूल है जिस रूल को हम Rule of 12 बोलते हैं। Rule of 12 का क्या मतलब है? Rule of 12 का मतलब है कि जब पर्सन किसी की डेथ होती है तो 12 घंटे लगते हैं उस डेड बॉडी के पूरी लिम्स में, चारों हाथों और पैरों में Rigor Mortis को आने के लिए लगभग टोटल 12 घंटे लग जाते हैं। पहले 12 घंटों में पूरी बॉडी में including hands and feet rigor mortis onset हो जाता है। नेक्स्ट 12 आवर्स में उसकी पूरी बॉडी में उसी स्टेज में वो बना रहता है और उसके अगले 12 घंटे में वो बॉडी में से जिस तरफ से वो Rigor Mortis आया था उसी साइड से वो Rigor Mortis उसकी बॉडी में से डिसअपियर होना स्टार्ट हो जाता है। मैंने आपको बताया था कि Rigor Mortis हमारी आंखों की पुतलियों से, हमारी आंखों की आईलिड से स्टार्ट होता है और फिर हमारा धीरे धीरे हमारे हाथों में और हमारे लोअर लिम्स में चला जाता है। वो उतरता भी उसी स्टेजेस में है, आंखों से, चेहरे से, छाती से, पेट से, जांघों से और हमारी लेग से वो धीरे धीरे डिसअपियर होना स्टार्ट हो जाता है। You understand? अब ये तो हमने समझ लिया कि इसका इस्तेमाल हम age of death के लिए करते हैं, लेकिन हम करेंगे कैसे, हम कैलकुलेट कैसे करेंगे? अभी तक के सेशन में हमने Rule of 12 को समझ लिया। अब Rule of 12 को यूज करते हुए हम age of death को कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं। इसके लिए एक मैं छोटा सा एग्जांपल ले लेता हूँ, आप स्क्रीन पर देखिए। मैंने यहाँ पर शो किया है कि Rigor Mortis इस डेड बॉडी की लोअर लिम्ब में मौजूद है।
तो ऐसा अज्यूम कीजिए कि जिस समय पर इस डेड बॉडी की पोस्टमार्टम किया गया उस समय पर Rigor Mortis लोअर लिम्ब में मौजूद था। अब जो रूल मैंने आपको समझाया था उस रूल को हम इसमें इंप्लीमेंट करते हैं। मैंने आपको बताया था कि इंडिया में जनरली डिफरेंट डिफरेंट क्लाइमेट्स को देखते हुए जो Rigor Mortis का ऑनसेट है वो यूजुअली तीन से छः घंटे ले लेता है। तो इस केस में हम एवरेज मान लीजिए सपोज कर लेते हैं तीन घंटे हैं। अब डिफरेंट स्टेजेस को देख लेते हैं कि किस किस स्टेजेस में Rigor Mortis कहाँ कहाँ कैसे कैसे पहुंचेगा। तो अज्यूम कीजिए कि पहले वाली स्टेज में Rigor Mortis लगभग बारह घंटे एज पर Rule of 12 वो सिर से स्टार्ट होगा और पैरों तक चला जाएगा, यानी पहले बारह घंटों में वो सिर से स्टार्ट होकर पैरों तक वो पूरा उसके बॉडी में आ जाएगा। उसके नेक्स्ट ट्वेल्व आवर्स में वो पूरी बॉडी में परसिस्ट करेगा और उसके नेक्स्ट ट्वेल्व आवर्स में वो सिर से उतरना स्टार्ट होगा और पूरी बॉडी में से लेग्स तक वो गायब हो जाएगा। अब इजी कैलकुलेशन के पर्पस के लिए हम इस डेड बॉडी को तीन डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं और जो लोअर लिम्स का जो हिस्सा है उसको मैं मान लेता हूं कि वो वन थर्ड है। इसका मतलब ये हुआ कि जो उसके सिर से लेकर उसकी जो घुटने तक का हिस्सा है अगर मैं उसको टू थर्ड मान लूं तो ट्वेल्व आवर्स का अगर मैं टू थर्ड करूं तो एट आवर्स हो गया और लोअर लिम्ब का हिस्सा हो गया हमारा वन थर्ड यानी कि फोर आवर्स हो गया ट्वेल्व आवर्स का। तो अगर मैं टोटल कैलकुलेशन करूं तो इसका मतलब ये निकला कि सिर से घुटने तक उसकी Rigor Mortis को उतरने में करीब आठ घंटे लग गए होंगे। तो इस तरह से अगर मैं टोटल यहाँ पर आवर्स देखूं तो three hours plus twelve hours plus twelve hours plus eight hours, तो टोटल हुए हमारे पास thirty five hours. So this way we can calculate the age of death of any dead body using the rule of twelve. ये हमारा बेसिक रूल है, इससे हम कैलकुलेट कर लेते हैं या डॉक्टर्स कैलकुलेट कर लेते हैं या कोर्ट्स एक इन्फरेंस ड्रॉ करती है कि इसको लगभग मरे हुए कितना समय हो चुका होगा। तो सर ये तो सारी Medical Jurisprudence की बात हुई, डॉक्टर्स आके ये सारी बातें बोलते हैं, लेकिन हमें सर ये तो बताइए कि कोर्ट इसको कैसे एनालाइज करती है, कोर्ट्स में कैसे चीजों को साबित किया जाता है, प्रोसिक्यूशन क्या प्रूव करता है, डिफेंस क्या प्रूव करता है और प्लॉजिबल आर्गुमेंट्स कैसे डेवलप किए जाते हैं। हम ये सब चीजें सीखना चाहते हैं, आप सर हमें बताइए। तो बेसिकली इसके लिए मैंने आपके रेफरेंस के लिए एक बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट लिया है सुप्रीम कोर्ट का और उसका नाम है Mangal Singh and others versus state of Punjab 1996 CRLJ page number 3258। इस केस में क्या हुआ, एक विटनेस था पीडब्ल्यू फाइव, इन्होंने अपने क्रॉस एग्जामिनेशन में यह कहा कि लगभग 12 घंटे लगते हैं Rigor Mortis को डेवलप होने में, पूरी लिम्स में, चारों लिम्स में आने में।
उसके बाद अगले 12 घंटे वो बॉडी में बना रहता है, पूरी बॉडी में इंटैक्ट रहता है, और उसके बाद अगले 12 घंटे में वो बॉडी में से पूरी तरह से खत्म हो जाता है, यानी उसके बाद उस डेड बॉडी में मौत की अकड़न नहीं रहती। पी डब्ल्यू फाइव ने अपने क्रॉस एग्जामिनेशन में ये कहा कि जो डिजीज था, जो मृतक था, जिसका नाम था गुरदीप सिंह, उसकी चारों लिम्स में Rigor Mortis प्रेजेंट था। तो जब उससे पूछा गया क्या उसकी मौत को हुए हुए लगभग 12 घंटे हो चुके होंगे, तो डॉक्टर ने कहा हाँ, इस बात की संभावना है कि उसको मरे हुए लगभग 12 घंटे हो चुके होंगे जिस समय डेड बॉडी का पोस्टमार्टम हुआ। इस केस में प्रोसिक्यूशन का वर्जन ये था कि इस पर्सन की डेथ 12/6/1990 को सुबह लगभग छह साढ़े छह बजे हुई है और पोस्टमार्टम कंडक्ट किया गया उसी दिन शाम को तीन बज के तीस मिनट पर। लेकिन डिफेंस ने कहा क्योंकि पोस्टमार्टम उसी दिन किया गया है 12 जून 1990 को शाम को तीन बज के तीस मिनट पर, तो इसका मतलब यह हुआ उस पर्सन की डेथ जो हुई होगी वो बिल्कुल अर्ली साढ़े तीन बजे हुई होगी, अर्ली मॉर्निंग साढ़े तीन बजे हुई होगी। क्योंकि डॉक्टर ने अपनी क्रॉस एग्जामिनेशन में यह कहा कि 12 घंटे लगते हैं Rigor Mortis को पूरे लिम्स में आने में, उसके अगले 12 घंटे में वो पूरी बॉडी में बना रहता है और उसके अगले 12 घंटे में वो पूरी बॉडी में से वॉश आउट हो जाता है। तो इसका मतलब ये निकला कि जो डेड बॉडी में वो Rigor Mortis इस केस में आया है क्योंकि लोअर लिम्स में मौजूद है, इसका मतलब उसमें 12 घंटे हुए होंगे। इसीलिए डिफेंस ने यह आर्गुमेंट लिया कि डिजीज गुरदीप को मरे हुए लगभग 12 घंटे हो चुके होंगे, इसलिए उसकी डेथ सुबह साढ़े तीन बजे हुई होगी क्योंकि पोस्टमार्टम शाम को साढ़े तीन बजे हुआ है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? तो ये एविडेंस हमारे सामने आई, लेकिन कोर्ट ने ये मेडिकल ओपिनियन को, जो डॉक्टर जो कि सिविल सर्जन थे, उनकी इस टेस्टिमनी को कोर्ट ने डिस्कार्ड कर दिया। उन्होंने कहा Rigor Mortis पर ये जो ओपिनियन डॉक्टर ने दिया है ये सही नहीं है, ये गलत है। कोर्ट ने इस कॉन्टेक्स्ट में फिर सर्टेन Medical Jurisprudence पर डिफरेंट जो ऑथर्स थे उनके व्यू को डिस्कस किया कि बेसिकली ये Rigor Mortis में जो डिफरेंट डिफरेंट रिसर्चेस हुई हैं, जो रिसर्चेस हुई हैं उनमें डिफरेंट डिफरेंट जो Medical Jurisprudence के जो ऑथर्स हैं उनके क्या व्यूज हैं। तो सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ने मोदी को डिस्कस किया। मोदी की जो बुक है Medical Jurisprudence एंड टॉक्सिकोलॉजी, इसकी जो एटीन्थ एडिशन था पेज नंबर 121, इसमें मोदी ने यह कहा कि जहां तक Rigor Mortis के ऑनसेट का सवाल है, ये अलग अलग केसेस में अलग अलग रहता है। इसका एवरेज पीरियड जो है ऑनसेट का लगभग 3 से 6 घंटे होता है डेथ के बाद। यूजुअली जो टेम्परेट क्लाइमेट्स हैं वहां पर 3 से 6 घंटे में ये ऑनसेट हो जाता है Rigor Mortis का, और ये लगभग 2 से 3 घंटे ले लेता है डेवलप होने में।
ये मोदी की जो बुक है Medical Jurisprudence and toxicology, इसमें यह बात लिखी है। मोदी ने आगे ये कहा है कि इंडिया में यूजुअली ये एक से दो घंटे लेता है डेथ के बाद, और ये एक से दो घंटे आगे ले लेता है पूरी बॉडी में डेवलप होने के लिए। उन्होंने आगे ये भी कहा कि नॉर्दर्न इंडिया में usually rigor mortis 24 to 48 hours में ये इसका टोटल ड्यूरेशन रहता है, लगभग चौबीस से अड़तालीस, चौबीस से अड़तालीस घंटों में ये पूरा फेज खत्म हो जाता है विंटर सीजन में, और समर्स में ये लगभग 18 से 36 घंटे में कंप्लीट हो जाता है Rigor Mortis का पूरा फेज, जो पूरा ड्यूरेशन है जो मैंने आपको बताया 12 प्लस 12 प्लस 12 वाला। उन्होंने कहा कि सर्दियों में 24 से 48 घंटों में और समर्स में 18 से 36 घंटे में ये कंप्लीट हो जाता है। इसके अलावा एक और रिसर्चर रहे हैं जिनका नाम है मैकेंसी। मैकेंसी ने कलकत्ता में एक रिसर्च किया, एक इन्वेस्टिगेशन किया, और उन्होंने ये पाया कि जो एवरेज ड्यूरेशन है कलकत्ता में वो लगभग 19 घंटे और 12 मिनट है, और जो शॉर्टेस्ट पीरियड है 3 घंटे है, और जो लॉन्गेस्ट पीरियड है वो 40 घंटे का है। यानी यहां पर भी अगर मैं Rule of 12 को लगाने की कोशिश करूं तो यहां पर मेरा अप्लाई नहीं हो रहा, नॉर्दर्न एरिया में भी नहीं अप्लाई नहीं हो रहा, कलकत्ता में मैं अप्लाई करता हूं वहां पर भी अप्लाई नहीं हो रहा। इवन उन्होंने ये भी कहा कि ऐसे भी केसेस हैं जिसमें Rigor Mortis डेवलप हुआ और इवन डिसअपियर हो गया एक डेढ़ घंटे में ही, मौत के एक डेढ़ घंटे में ही वो Rigor Mortis आया और वो खत्म भी हो गया। इसका मतलब ये जो हमने रिसर्च डिस्कस की थी Rule of 12, वो यहां पर भी हमारा फिट नहीं होता। लियोन ने अपनी बुक में Medical Jurisprudence फॉर इंडिया में यह कहा कि 113 केसेस में से 92 केसेस में लगभग 17 घंटों में यह फेज पूरा हो गया। और टेलर ने अपनी बुक में यह कहा कि लगभग 5 से 6 घंटे में यह Rigor Mortis ऑनसेट हो जाता है और 16 से 24 घंटे ये कंटिन्यू करता है। यानी कि सभी जो मेडिकल ओपिनियंस हैं इस कॉन्टेक्स्ट में वो सेम नहीं है, वो एरिया के हिसाब से, वो टेम्परेचर के हिसाब से वो डिफरेंट डिफरेंट आ रहे हैं। You understand? तो अल्टीमेटली लास्ट में कोर्ट ने कहा कि हम इस मेडिकल एक्सपर्ट के जो ओपिनियन है, जो कि पीडब्ल्यू फाइव था, उसकी टेस्टिमनी से, उसके ओपिनियन से हम एग्री अपॉन नहीं करते, और इसका जो रूल इन्होंने बताया कि इसकी डेथ लगभग 12 घंटे पहले हुई होगी, हम इससे एग्री अपॉन नहीं करते और ये ओपिनियन इनकरेक्ट है। इवन कोर्ट ने यह भी कहा कि प्रोसिक्यूशन का जो वर्जन है वो बाकी और विटनेसेस से कॉरोबरेट कर रहा है, इसलिए ऐसी सिचुएशन में मेडिकल एविडेंस पर बिलीव नहीं किया जा सकता। You understand? तो नटशेल में हम क्या माने? नटशेल में age of death को कैलकुलेट करने के लिए Rule of 12 हेल्पफुल हो सकता है, लेकिन ये वहां पर हेल्पफुल होता है जहां पर कंडीशंस आइडियल होती हैं। और बेसिकली ये Rule of 12 ये एक विंटर जहां पर सर्दियां रहती हैं, बेसिकली ये इंग्लिश रूल है और ये वहां पर रिसर्चेस की गई जहां पर मौसम ठंडा रहता है। तो हमारे इंडिया में तो Rule of 12 अप्लाई नहीं हो रहा इन सब सिचुएशन को देखते हुए। इवन हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है वो भी ये कह रहा है कि Rule of 12 इस केस में अप्लाई नहीं होता। अब मैंने आपके सामने एक ये इमेज रखी है, आप इस इमेज को बहुत ध्यान से देखिए। मैं आपको कुछ सेकंड्स देता हूं इस इमेज को एनालाइज करने के लिए, आप ध्यान से देखिए। इसमें गर्ल है और आप इसकी लेग देखिए, इसका जो राइट लेग है वो देखिए जमीन से ऊपर है और इसका जो लेफ्ट हैंड है उसने उसकी लेफ्ट फीट को अपने हाथ से पकड़ा हुआ है। अब आपको नहीं लगता कि क्या कोई व्यक्ति इस सिचुएशन में मर सकता है? क्या इस सिचुएशन में किसी पर्सन की डेथ हो सकती है कि उसकी एक टांग ऊपर हो और वो अपने हाथ से एक टांग को पकड़ ले? यह बहुत अननेचुरल नहीं लगता आपको? क्योंकि जब आदमी मरता है तो उसके हाथ पैर ढीले पड़ जाते हैं और वो बिल्कुल सीधा हो जाता है, या जिस पोजीशन में भी वो था उस पोजीशन में वो रह जाता है। यहां पर एक टांग का ऊपर रहना, एक लेग को एक हैंड से होल्ड करना, ये बड़ा अननेचुरल लग रहा है। तो अगर ये सिचुएशन आपके सामने आती है तो आप क्या एनालाइज करेंगे, इसकी मौत कैसे हुई होगी? तो इस यहां पर भी हम बेसिकली एक रूल लगाते हैं जो है Rigor Mortis. अगर हम इसमें इंटरप्रिटेशन करने की कोशिश करें तो इसका मतलब यह हुआ कि इस लेडी के साथ कोई ऑफेंस कमिट हुआ होगा और उस समय पर उसको किसी गनी बैग में, किसी बोरी में, किसी बैग के अंदर, किसी लगेज में डालकर उसको जो साइट ऑफ क्राइम था, जो सीन ऑफ क्राइम थी, जो प्लेस ऑफ क्राइम था, वहां से उसको उस बैग में या बोरी में या गनी बैग में या लगेज में डालकर उसको रिमूव किया गया और जिस पोजीशन में उसको रखा गया था उस पोजीशन में ही वो Rigor Mortis ऑनसेट हो गया और जिस पोजीशन में वो थी वही पोजीशन इस डेड बॉडी ने जब उसको बोरी में से बाहर निकाला गया और उसको यहां पर डिस्पोज ऑफ कर दिया गया, वही बॉडी में उसी स्टेट पे, उसी सिचुएशन में वो बॉडी पुलिस को बरामद हो गई। और जिस समय पर ये फोटो खींची गई है उसी समय की फोटो खींची गई है, यानी मरने में उसका जो सिचुएशन था वो ऐसा नहीं था जैसे कि दिख रहा है। ये तो जब उस बॉडी को डिस्पोज ऑफ किया गया तब ये पर्टिकुलर गेस्चर, ये पर्टिकुलर जो एक जो फॉर्म है डेड बॉडी की, तब ये मिली है। You understand? तो मैंने यहाँ कुछ कोशिश की है आपको इस Rigor Mortis को एक्सप्लेन करने के लिए और मैं समझता हूं आपको ये अच्छे से समझ में भी आया होगा। जल्द ही आपसे मुलाकात होगी एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए मुझे परमिट कीजिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।